Daily, weekly और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। अपनी वीडियो श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज हम कर्क यानी कि कैंसर के बारे में बात करेंगे। जो हमारी वीडियो श्रृंखला चल रही है अभी वार्षिक राशिफल के बारे में, कैसा रहेगा कर्क के लिए साल 2023। साल बहुत बड़ा समय होता है, तो हम इस वीडियो में मैक्रो लेवल पर चर्चा करेंगे, बड़े लेवल पर चर्चा करेंगे। जब पूरे साल की बात करते हैं तो जो चार प्रमुख ग्रह होते हैं उनका ही ज़्यादा प्रभाव होता है, शनि, बृहस्पति, राहु, केतु। इसके साथ ही इस वीडियो में कुछ मैं अपने स्पेशल प्रेडिक्शंस भी दूंगा, सावधानियां भी बताऊंगा जिनको आपको ध्यान में रखना है और आगे बढ़ना है। जो भी जीवन के प्रमुख एस्पेक्ट्स होते हैं, general, career, business, love life, married life, students, health, finance, इन सब पर चर्चा होगी। और वीडियो के अंत में एक बहुत महत्वपूर्ण कुछ उपाय भी बताऊंगा जो आप करेंगे तो साल की सकारात्मकता में वृद्धि अवश्य होगी। तो शुरुआत करते हैं कर्क यानी कि कैंसर के लिए इस बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो का, इस बहुत ही महत्वपूर्ण राशिफल का। शुरुआत करते हैं जनरल प्रेडिक्शंस के साथ। साल के शुरुआती चार महीने बृहस्पति की दृष्टि लग्न पर बनी रहेगी। बृहस्पति पाइसेस यानी कि मीन में रहेंगे, नवम भाव में, और उनकी दृष्टि लग्न पर बनी रहेगी, वो प्रोटेक्शन देंगे। तो साल के चार महीने जो शुरुआती हैं, यहाँ पे कुछ नकारात्मक होने भी वाला होगा, उसमें कमी आएगी, उसकी इंटेंसिटी में कमी आएगी। जो पहला प्रमुख बदलाव होगा साल 2023 का, वो होगा शनि महाराज का आपके लग्न से या प्रथम स्थान से अष्टम में जाना। कुंभ में प्रवेश कर जाएंगे सत्रह जनवरी 2023 को। मिला जुला प्रभाव होगा। कर्क के लिए शनि महाराज कोई बहुत ज़्यादा अच्छे ग्रह भी नहीं है, बहुत ज़्यादा नकारात्मक भी नहीं है। एक भाव उनका बहुत अच्छा है, केंद्र स्थान यानी कि सप्तम भाव, वहीं दूसरा भाव का जो स्वामित्व है वो आठवें घर का है। इसलिए मैंने कहा है कि मिला जुला प्रभाव देते हैं। अब केंद्र के स्वामी हैं <clears throat> लेकिन अष्टम में जा रहे हैं। जो केंद्र होते हैं हमारे कुंडली में, कुंडली में एक चार सात दस भाव, ये विष्णु स्थान कहे जाते हैं। ये जीवन में स्टेबिलिटी देते हैं। जब एक केंद्र का स्वामी अष्टम भाव में जाएगा तो क्या आएगा जीवन में? जीवन में स्थिरता की कमी आएगी। तो आने वाले जो कुछ दिन हैं जीवन में अनस्टेबल रहेंगे। देखिए ढाई साल रहते हैं शनिदेव, इसका मतलब ये नहीं कि पूरा ढाई साल ऐसा जाएगा, लेकिन जब प्रवेश करते हैं राशि में तो इंटेंसिटी उनकी, स्पीड उनकी ज़्यादा होती है, उनकी ऊर्जा ज़्यादा होती है।
तो शुरुआती कुछ महीने, पाँच छः महीने ये प्रभाव ज़्यादा देखने को मिलेंगे। अष्टम के भी स्वामी है, जैसे मैंने बताया, ये एक अच्छी चीज़ भी हो रही है। क्या विपरीत राजयोग बन रहा है, ये अच्छा है। आ, तो पॉजिटिव नेगेटिव दोनों ही प्रभाव आपको थोड़ा बहुत शनिदेव देंगे। अनिश्चितता बहुत रहेगी जीवन में, इसकी कोई, इस चीज़ में कोई दो राय नहीं है। सबसे पहले तो आपके लग्न के स्वामी भी चंद्रमा ही है। अब अगर वो कुंडली में अच्छी जगह नहीं बैठे आपके, तो ये जो अनिश्चितता है ये और बढ़ जाएगी। डिसीजन मेकिंग आपकी खराब रहेगी, कोई भी बड़ा डिसीजन लेने में आपको बहुत प्रॉब्लम होगी, चिंता होगी, चीज़ें बहुत कॉम्प्लेक्स हो जाएंगी, कॉम्प्लेक्सिटीज़ जीवन की बढ़ जाएंगी, मन बहुत विचलित रहेगा। थोड़े सेंसिटिव होते ही हैं कर्क लग्न कर्क राशि के जातक, क्योंकि चंद्रमा की राशि है, चंद्रमा का लग्न है, जल तत्व है, सेंसिटिव होते हैं। अब ये जो प्रभाव है शनि महाराज का अष्टम में और विचलित करेगा। आप अपनी लाइफ को कॉम्प्लिकेट कर सकते हैं, इसलिए मैं कह रहा हूँ कोई शुरुआती भाग के जो 2023 है उसमें कोई बड़ा निर्णय मत लीजिएगा, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि गलत ही आप लेंगे। अब विपरीत राजयोग है, ये आपको जुझारू बनाएगा, आपके रुके हुए कार्य अवश्य बनाएगा, लेकिन बड़े निर्णय लेने से बचें। शनिदेव अपना प्रभाव तो दिखाएंगे, शनिदेव कैसे भी हों वो अपना जो खुद का कारकत्व है उसको तो नहीं भूलेंगे। नेगेटिव थॉट्स बहुत आएंगे, अष्टम में है शनिदेव, नेगेटिव थॉट्स आएंगे। कभी कभी जीवन बहुत नीरस सा लगेगा कि कुछ है ही नहीं जीवन में, उत्साह ही नहीं है। जैसा मैंने कहा, जिनके कुंडली में चंद्रमा बहुत ज़्यादा पीड़ित है, केमद्रुम योग है, कुंडली में चंद्रमा अष्टम में है, राहु केतु के साथ है, विष योग बना हुआ है, बुध के साथ है, तो उनके लिए प्रभाव थोड़ा ज़्यादा रहेगा। अगर आपकी शनिदेव की इस समय दशा अंतर्दशा भी चल रही होगी, प्रभाव बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो इन सब चीज़ों को भी कंसीडर किया कीजिए अगर ज्योतिष का थोड़ा बहुत ज्ञान है तो। जैसा मैंने कहा ढाई साल तक रहेंगे, तो इसका मतलब ये नहीं पूरे ढाई साल बुरे जाएंगे, लेकिन शुरुआत में आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। कई चीज़ों में स्थिरता की कमी आएगी, गलत लोगों पर विश्वास करेंगे, हो सकता है कुछ गलत फाइनेंशियल डिसीजंस भी ले लें। ये सब शुरुआत में आपको अवॉइड करना है। धैर्य बहुत दिखाना पड़ेगा और आप सीख भी जाएंगे धैर्य। इम्पल्सिवनेस कम होगी। शनि महाराज कुछ सिखा के जाते हैं तो धैर्य आपको अवश्य सिखा के जाएंगे। सप्तम के भाव, सप्तम भाव के स्वामी है, अष्टम में जा रहे हैं, अपने से दूसरे भाव में, यानी कि बिजनेस के लिए अच्छा है। अचानक से बिजनेस में लाभ हो सकता है, बिजनेस करते हैं बहुत अच्छा समय होगा। लेकिन अब सप्तम का जो स्वामित्व है वो उनको मैरिड लाइफ का भी एक कारक बनाता है, तो मैरिड लाइफ थोड़ी प्रॉब्लमेटिक रहेगी, थोड़ी नहीं बहुत प्रॉब्लमेटिक रहेगी, क्योंकि सप्तम भाव के स्वामी अष्टम में जा रहे हैं।
मैरिड लाइफ में अनिश्चितता आएगी, अनसर्टेनिटीज आएंगी। आपको कहीं ना कहीं इस ढाई साल के पीरियड में या कहिए इस साल अपने आप को री इन्वेंट करना पड़ेगा। कई बार ऐसा होता है हमारे जीवन में, हमें अपने आप को तलाशना होता है। ये साल आपका वैसा ही है। तीसरे, जो तीसरी दृष्टि है शनि महाराज की, आठवें भाव में बैठकर वो दसवें स्थान पर होगी, यानी कि अनस्टेबिलिटी आएगी कार्यक्षेत्र में। हाँ, जॉब चेंज करने के लिए बहुत अच्छा समय है, नई अपॉर्चुनिटीज आएंगी, लेकिन ओवरऑल करियर में अनस्टेबिलिटी रहेगी। आपका जॉब छोड़ने का मन करेगा। हो सकता है कोई ऐसी, ऐसे सर्कमस्टेंसेस उत्पन्न हो जाए कार्य क्षेत्र में, आपका मन बार बार करेगा जॉब छोड़ दूं, कुछ और करूं, अपना काम करूं। जॉब चेंज की बहुत अपॉर्चुनिटीज आएगी, उसमें नो डाउट है, लेकिन आ, अच्छा नहीं रहेगा कार्य क्षेत्र में, डिससेटिस्फैक्शन रहेगी, अनस्टेबिलिटी रहेगी। आपकी जो अच्छी इमेज बनी हुई है इससे पहले, उसको कुछ लोग खराब करने का प्रयास करेंगे। आप बहुत अच्छा सपोज काम करते हैं, स्किलफुल हैं, लेकिन ये वो समय होगा जब लोग आपको या आपकी गुडविल को, आपकी अच्छी इमेज को खराब करने का प्रयास करेंगे। कई जगह आपको रिकॉग्निशन मिलता मिलता रह जाएगा, अपॉर्चुनिटीज सामने से हाथ के निकल जाएंगी। तो ये सब जो शुरू का सेंसिटिव टाइम है पाँच छः महीने का, उसमें ज़्यादा होगा। ये मत समझिएगा कि पूरा ढाई साल ऐसा जाएगा, नहीं, ऐसा नहीं होगा। उसमें दशा अंतर्दशा बहुत बदलती हैं, लेकिन शुरुआत में ऐसा अवश्य होगा। जॉब प्रोफाइल चेंज करने के बारे में आप सोचेंगे, जो कर रहे हैं उसका एकदम अपोजिट करने के बारे में सोच सकते हैं। काम में बहुत मन नहीं लगेगा और डिटैचमेंट की फीलिंग आएगी, क्यों कर रहा हूँ ये काम, क्यों ये जॉब कर रहा हूँ। कभी कभी ग्लानि की भावना, गिल्ट फीलिंग भी आएगी। कार्य क्षेत्र में कॉन्फिडेंस कम रहेगा। जो सातवीं दृष्टि है शनि महाराज की कहाँ होगी? धन स्थान पर। ये अच्छा है, क्यों? पैसे के लिए अच्छा है, पैसे का इनफ्लो बढ़ेगा, अकस्मात धन लाभ के योग बनते हैं, अष्टम का दूसरे से कभी भी योग होता है तो। इसके साथ ही जो बिजनेस करते हैं उनके लिए बहुत अच्छा साल रहेगा। बिजनेस के लिए तो जो कर्क वाले हैं बहुत अच्छा साल है, लेकिन वाणी के कारण प्रॉब्लम होगी, क्योंकि वाणी का स्थान है। एक तो वाणी में क्लैरिटी कम रहेगी, थोड़ी कड़वाहट आ जाएगी, एक्सप्रेस नहीं कर पाएंगे अपने आप को, वैसे भी नहीं कर पाते। जब शनि की दृष्टि आ जाती है तो जो थोड़ा बहुत एक्सप्रेस कर पाते हैं ढंग से, वो भी नहीं कर पाएंगे। कोई वाणी वाला काम करते हैं, बहुत प्रॉब्लम होगी। आपकी अपने घर वालों से थोड़ी दूरी होगी, क्योंकि कुटुंब स्थान है। मैं ये नहीं कह रहा कि बहुत लड़ाई झगड़े होंगे, थोड़ा वैचारिक रूप पर रूप से दूरी होंगी। अकेला रहना आपको इनिशियली बहुत पसंद आएगा। घर में लेकिन अचानक से पैसों का लाभ हो सकता है। किसी की तबीयत घर में बिगड़ सकती है, किसी वरिष्ठ सदस्य की।
कुछ टाइम जो है, मैं यही कहूँगा आपको, जो जनवरी से लेकर मान लीजिए अप्रैल मई जून का टाइम है, यहाँ पे आपको बहुत सादगी रखनी है अपने व्यक्तित्व में, बहुत चीज़ों को सिंपल रखना है। जीवन थोड़ा रुक जाएगा आपका अपने आप, यहाँ पे जीवन स्टैग्नेट हो जाएगा, बोरिंग लगने लगेगा आपको पूरा जीवन। आपको लग रहे लगेगा कि जीवन आगे बढ़ ही नहीं रहा बल्कि पीछे जा रहा है, तो थोड़ा धैर्य दिखाना पड़ेगा। दसवीं दृष्टि पंचम पे रहेगी। अब ये संतान योग बनता है विथ कॉम्प्लिकेशन। कॉम्प्लिकेशन इसलिए क्योंकि अष्टम में है, लेकिन अष्टम भाव बीज स्थान है। केवल पंचम भाव को देखकर बोल दिया कि भाई संतान योग है, नहीं, अष्टम और तृतीय भाव बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। थोड़ा बड़ा टॉपिक है लेकिन बीज स्थान है, तो जिनको प्रॉब्लम्स आ रही थी कंसीविंग में, डॉक्टर्स की हेल्प से यहाँ पे कंसीविंग हो सकती है इस साल में। <clears throat> Share market में बहुत बड़ा अमाउंट इस साल मत लगाएं, अचानक से पैसा आएगा लेकिन अचानक से पैसा जाएगा भी, तो रिस्क फैक्टर थोड़ा कम करें। थिंकिंग प्रोसेस पर बहुत इंपैक्ट रहेगा शनिदेव का, पंचम भाव है, क्रिएटिविटी कम होगी, क्लैरिटी कम होगी। अगर आपके बच्चे हैं ऑलरेडी तो उनसे दूरियां आएंगी, वैचारिक मतभेद होंगे, और कभी-कभी आप हर चीज़ को एक नेगेटिव एंगल देंगे। जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ठीक ठाक है, हाँ, लेकिन रोमांटिक लाइफ, love life पर इसका नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा। बात करूंगा उसका उसके सेक्शन में। ब्रेकअप तक की भी नौबत आ सकती है। और थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट होगा जब बृहस्पति राशि परिवर्तन करेंगे और दसवें स्थान में आपके आ जाएंगे, आ, क्योंकि आपके लिए भाग्य स्थान के स्वामी हैं, दसवें में आएंगे तो स्ट्रॉन्ग करेंगे केंद्रों को, आ, क्योंकि केंद्र स्थान में आ रहे हैं, तो यहाँ से चीज़ों में थोड़ा इंप्रूवमेंट होना शुरू हो जाएगा। इसलिए मैंने कहा था कि शुरू का जो पीरियड है वो थोड़ा नेगेटिव है। कर्म धर्माधिपति योग बनेगा, करियर में दोबारा थोड़ी स्टेबिलिटी आना शुरू होगी। अब एकदम नहीं हो जाएगा लेकिन धीरे धीरे करके। जो शनि महाराज का नेगेटिव इंपैक्ट स्पेशली करियर पे होगा उस पर थोड़ा सा कंट्रोल आना शुरू हो जाएगा। गुरु चांडाल योग भी बनेगा अप्रैल से लेकर अक्टूबर तक दसवें घर में, बहुत अच्छा होता है। शिफ्ट हो जाएगा आपका करियर। ये अप्रैल के बाद के जो पाँच छः महीने आपके करियर के लिए बहुत सिग्निफिकेंट है। रोल चेंज हो सकते हैं, जो जॉब करते हैं वो बिजनेस करना शुरू कर सकते हैं, बिजनेस करते हैं वो जॉब करना शुरू कर सकते हैं। बहुत सिग्निफिकेंट, बहुत अप्स एंड डाउन्स वाला होगा, लेकिन कुछ पॉजिटिव ही आपको देके जाएगा। मल्टीटास्क आप कर पाएंगे और बहुत एक्टिव रहेंगे कार्य क्षेत्र में। मेजर चेंज आने वाला है इस साल करियर में। और बृहस्पति हमेशा एक शील्ड की तरह आपके लिए इस साल काम करेंगे अप्रैल के बाद। पंचम दृष्टि धनस्थान पर, अब धनस्थान एक्टिवेट हो रहा है शनि और बृहस्पति दोनों द्वारा, ये बहुत अच्छी चीज़ है। पैसा तो आपके पास इस साल अवश्य आएगा, आप, आपके पास नहीं, आपके घर में पैसा आएगा, आपके और आपके घर में कुटुंब स्थान क्योंकि एक्टिवेट हो रहा है, पैसा अवश्य आएगा। बिजनेस करते हैं तो ये साल अत्यंत लाभकारी है, अचानक से पैसा आएगा, इन्वेस्टमेंट करके रखी थी कहीं पे उससे लाभ होगा, और पैसों को लेकर सीरियस हो जाएंगे, पैसा वेस्ट नहीं करेंगे, पैसों को लेकर सीरियस हो जाएंगे। लेकिन साइमल्टेनियसली इसका मैरिड लाइफ पर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा, क्योंकि सप्तम से अष्टम एक्टिवेट हो रहा है, उसमें से भी एक शनि महाराज हैं जो एक्टिवेट कर रहे हैं, तो उसके बारे में भी बात करेंगे।
और जो सातवीं दृष्टि चौथे घर पर, प्रॉपर्टी, आप अपनी प्रॉपर्टी बना सकते हैं, प्रॉपर्टी कंस्ट्रक्ट करा सकते हैं। माता जी की सेहत खराब हो रही थी आपकी, ठीक हो सकती है। वाहन संबंधित कुछ कार्य अटक रहे थे, नया वाहन खरीदना है, अच्छा साल है। और बृहस्पति थोड़ा बहुत इमोशनल स्टेबिलिटी देंगे, बृहस्पति बचा के रखेंगे आपको। जो एक सेविंग ग्रेस है इस साल वो आपके बृहस्पति हैं, जो शनि महाराज के थोड़े जो नेगेटिव इंपैक्ट होंगे उसमें कमी लाएंगे। जो नवी दृष्टि है वो छठे भाव पे रहेगी। कुछ लीगल कार्य अटक रहे थे, जीवन में रुकावटें आ रही थी, वो रुकावटें दूर होंगी, डेडिकेशन बढ़ेगी, साहस बढ़ेगा, जो झाड़ूपन पड़ेगा, ये सब बहुत अच्छी चीज़ है। और हेल्थ भी आपकी थोड़ी बहुत इंप्रूव होना शुरू हो जाएगी। राहु और केतु का 30 अक्टूबर को राशिफल राशि परिवर्तन होगा। राहु का नवम में आना आपके लिए बहुत अच्छा होगा। उल्टा चलते हैं, 30 अक्टूबर को नवम में आ जाएंगे, बहुत अच्छा। जो नकारात्मकता आ रही थी इस साल, अक्टूबर के बाद आप देखेंगे बहुत कुछ चेंज हो जाएगा। ती, किसी तीर्थ स्थल पर जाने का आपको मौका देंगे अवश्य राहु महाराज, लेकिन बहुत कुछ सकारात्मक चेंजेस आएंगे। केतु साइमल्टेनियसली तीसरे में आ जाएंगे, तीसरे के केतु अच्छे होते हैं, डेडिकेशन, साहस, हिम्मत सब कुछ बढ़ाएंगे। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखना है। कुछ स्पेशल प्रेडिक्शन, ये साल आपको कौन आपका अपना है कौन पराया है इसका ज्ञात करा के जाएगा। आप अपनी वैल्यू जान पाएंगे। जैसे जैसे साल आगे बढ़ेगा, साल के अंतिम भाग में माइंड रिलैक्स हो जाएगा, अनक्लटर्ड हो जाएगा, बहुत दुविधाएं दूर हो जाएंगी, विश्वास बढ़ेगा साल जैसे जैसे आगे बढ़ेगा, और आप लॉन्ग टर्म सोचना शुरू कर देंगे, बिगर पिक्चर को देखना शुरू कर देंगे, अपने आप को जानने को मिलेगा, माइंड डिटॉक्सीफाई होगा और कहीं ना कहीं साल के अंत में शाइन होने का मौका मिल सकता है। रियलिस्टिक होंगे इस साल आप, और जीवन का फ्लो आएगा जैसे जैसे साल आगे बढ़ता जाएगा। अप्रैल तक का समय, अप्रैल मई तक का समय थोड़ा ज़्यादा नकारात्मक रहेगा। कुछ सावधानियां, चीज़ों को इग्नोर करना सीखना होगा, लेकिन अवॉइड नहीं। इग्नोरेंस और अवॉइड में थोड़ा फ़र्क होता है। अपनों के बजाय परायों पर ज़्यादा विश्वास करना महंगा पड़ेगा इस साल। अचानक से लिए गए निर्णय महंगे पड़ेंगे और घर वालों से चीज़ों को छुपाना महंगा पड़ेगा। जब समय है तब मदद ना मांगना महंगा पड़ेगा और कुछ एंटी सोशल एक्टिविटीज़ करना भी महंगा पड़ेगा। इन सब चीज़ों का आपको बहुत ध्यान देना है। की तरफ चलते हैं। करियर के लिए बहुत सिग्निफिकेंट, बहुत इंपॉर्टेंट, महत्वपूर्ण साल है। एक तो शनि महाराज, जैसा मैंने बताया था कि दसवें भाव को देखेंगे, अनस्टेबिलिटी आएगी शुरुआत में, लेकिन अप्रैल के बाद बहुत चीज़ें बदलेंगी सकारात्मक तौर पर। गुरु चांडाल योग दसवें स्थान में आपका बनेगा और वो ड्रामेटिक ड्रास्टिक चेंज देगा आपको। ये सब आपके लिए काफ़ी अच्छा दिख रहा है। एक नया, एक नई डायरेक्शन आपके करियर को मिल सकती है। आप नए एरियाज़ में जाएंगे, नए होराइजन्स आप टच करेंगे और रिस्क भी थोड़ा बहुत लेंगे जो शायद आपके लिए अच्छा रहेगा। ओवरऑल आप करियर में अप्रैल के बाद आगे बढ़ना शुरू कर देंगे। कंफर्ट जोन से लेकिन निकलना पड़ेगा। एक आदत होती है कर्क की कि कंफर्ट जोन में चले जाते हैं, लेट बैक, अच्छा देख लेंगे, कर लेंगे।
कभी सामने से कुछ आया तो एक्सेप्ट कर लेते हैं, अपने आप नहीं करते। ये चीज़ से निकलते हुए दिख रहे हैं और निकलना भी चाहिए। प्रैक्टिकल एटीट्यूड थोड़ा आ जाएगा। शनि महाराज आपको बहुत मेहनत करवाएंगे और बृहस्पति आपको भाग्य का साथ दिलाएंगे। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है आपके लिए जो हो रही है। इस साल का लाभ उठाइएगा। मैं ये नहीं कह रहा कि बहुत ईजी साल रहेगा, साल मुश्किल होगा, साल बहुत मेहनत भरा होगा, लेकिन प्रोडक्टिव होगा। अगर आपने मेहनत करी, अगर आपने हिम्मत दिखाई, तो ये साल आपको आपके कार्य क्षेत्र में कुछ बहुत अच्छा देके जा सकता है। सिग्निफिकेंट ईयर होगा। कुछ ऐसे साल होते हैं जो व्यक्ति के आ, करियर को बनाते हैं या बिगाड़ते हैं। अब ये दोनों साइड जा सकता है, इसलिए थोड़ा आ, आपको ध्यान देना पड़ेगा। अब ये कुंडली पे पर्टिकुलर डिपेंड कर जाता है। अगर दशा अंतर्दशा अच्छी होगी तो बहुत अच्छा साल रहेगा, थोड़ी नेगेटिव दशा होगी तो कुछ ज़्यादा नेगेटिव भी हो सकता है। Media, human resource, internet technology, data, data analyst, research, processing, इन सब से जुड़ा कुछ भी कार्य करते हैं लाभ होगा। जब अक्टूबर में केतु तीसरे स्थान में आ जाएंगे, वहां पर थोड़ा आपको ध्यान देना है। क्यों? क्योंकि वो दसवें से छठे में होंगे, वहां पे आपके कलीग्स आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे अक्टूबर के बाद। कुछ स्पेशल प्रेडिक्शंस, ये साल धीरे धीरे करके एक रियलिटी चेक आपको मिलेगा, आप प्रैक्टिकल होते जाएंगे, इंस्पिरेशन प्राप्त होगी इस साल, और साल के अंतिम भाग में आते आते बहुत नए नए आइडियाज आएंगे। आप कुछ ऐसा शायद इस साल कर सकते हैं जो आपको खुद पे प्राउड करवाएगा। एक्शन ओरिएंटेड साल रहेगा, भाग्य का फायदा मिलेगा। जब भी ऐसा लगता है कि भाग्य यहाँ पे अच्छा है, उस चीज़ का फायदा उठाना है, क्योंकि भाग्य के कारक आपके दसवें स्थान में ही बैठेंगे। सही समय पर सही निर्णय, सही समय पर सही कार्य बहुत अच्छा आपको रिजल्ट देगा। धीरे धीरे करके रिलैक्सेशन आएगी वर्क लाइफ में और एक बैलेंस आएगा। सावधानी ये है कि आपको कोई भी बड़ा निर्णय लेना है तो डिस्कशंस के साथ लेना है। <clears throat> आपको आ, हर चीज़ के लिए अकाउंटेबल होना है। अगर अकाउंटेबिलिटी आप अवॉइड करना शुरू कर देंगे तो प्रॉब्लम होगी। गाइडेंस अगर नहीं है तो उसको पाने की कोशिश करनी है। बिना गाइडेंस के आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे इस साल। गाइडेंस अवॉइड करना, गाइडेंस पे काम नहीं करना भी आपको थोड़ा महंगा पड़ेगा और डिस्ट्रैक्शन भी आपको इस साल करियर में महंगी पड़ेगी। चलते हैं बिजनेस की तरफ। अब बिजनेस के लिए ये साल अत्यंत लाभकारी है। सप्तम के स्वामी, बिजनेस के लिए सप्तम को देखा जाता है, वो आ जाएंगे आठवें स्थान में। ये अच्छा रहेगा आपके लिए। वहाँ पे क्योंकि अपने स्थान से दूसरे में जा रहे हैं तो धन आएगा, और क्योंकि आठवें में जा रहे हैं तो अचानक से धन आएगा, अचानक से अपॉर्चुनिटीज आएंगी।
थोड़ी अनिश्चितता साल के शुरुआत में आएगी, वहाँ पे बड़े निर्णय लेने से बचें। लेकिन ओवरऑल अगर हम देखें, ये साल जो लोग बिजनेस करते हैं, अपना काम करते हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड है, बहुत अच्छा साल है। सप्तम भाव के स्वामी अष्टम में बैठकर धन स्थान को देखेंगे, धन अवश्य आएगा। अलग अलग जगहों से धन आ सकता है। सपोज आप एक कार्य करते हैं, उसमें आपको दो तीन जगहों से धन मिलता है। ये साल वैसा है जब आपके जो इनकम के सोर्सेज आपके बिजनेस में, वो कई गुना बढ़ सकते हैं। मेहनत वाला साल बहुत है, शनिदेव बिना मेहनत के कुछ नहीं देते, लेकिन अगर आपने इस साल मेहनत करी उसके परिणाम आपको बहुत ज़्यादा अच्छे देखने को मिलेंगे, क्योंकि बृहस्पति भी दसवें स्थान में चले जाएंगे, जो चौथा सप्तम भाव से चौथा स्थान है, यानी कि इमोशनली भी एक स्टेबिलिटी आएगी और नए नए आइडियाज़ आपको अपने बिजनेस में आएंगे। अगर आप बाहर से संबंधित, अगर आप इंश्योरेंस बेस्ड, अगर आप रिसर्च बेस्ड, अगर आप टेक्नोलॉजी बेस्ड, अगर आप मैन्युफैक्चरिंग, माइनिंग, कंस्ट्रक्शन, इनसे जुड़ा कुछ भी बिजनेस करते हैं तो ये पूरा साल आपके लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होने वाला है। इस साल का आपको लाभ ही लाभ उठाना है। और कुछ चीज़ों का बस ध्यान रखिएगा, नेगेटिव साल नहीं है, बस जो शुरुआती तीन महीने हैं, चार, तीन चार महीने हैं साल के, वहाँ पे धन के संबंध में कोई बहुत बड़ा निर्णय ना ले। अगर आपके पार्टनर्स हैं उनके साथ संबंधों पर काम कीजिए। अगर आपके पार्टनर्स आपको लग रहा है कुछ छुपा रहे हैं, कुछ गड़बड़ी कर रहे हैं, तो हो सकता है आपकी इंट्यूशन सही हो, उस चीज़ पर थोड़ी कार्रवाई कीजिएगा, उस चीज़ के बारे में जानिएगा, हो सकता है कई तथ्य सामने आ जाए। साल बहुत अच्छा है बिजनेस के लिए, इस साल का आपको लाभ अवश्य उठाना है। बहुत पैसा, बहुत धन और बहुत स्टेबिलिटी लेके आएगा आपके लिए ये साल। बात करते हैं पैसे की, फाइनेंस की। बहुत अच्छा साल है। कारण, पहले तो शनि महाराज दूसरे घर को देखेंगे, विपरीत राजयोग बनाते हुए, अष्टम भाव के स्वामी होते हुए धन स्थान को, यानी कि अचानक से पैसा आ सकता है। उसके बाद बृहस्पति भी देखना शुरू हो जाएंगे अप्रैल के बाद से, यानी कि डबल एक्टिवेशन की जो थ्योरी होती है शनि और बृहस्पति की, वो दूसरे भाव को एक्टिवेट करेगी, धन स्थान एक्टिवेट हो रहा है। तो ये साल पैसा तो आएगा ना केवल आपके लिए, जैसे मैं बता चुका हूँ पहले भी, ये आपके फैमिली के लिए भी बहुत सिग्निफिकेंट है। आपके घर में पैसा आएगा, घर वाले, घर के सदस्यों के लिए पैसा आएगा, धन में वृद्धि होगी, कई गुना वृद्धि हो सकती है। कुछ ऐसा काम करते हैं जिसमें पूरी फैमिली इन्वॉल्व है, फैमिली बिजनेस करते हैं, बहुत अच्छा साल रहेगा। आपको एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी, वसीयत आदि इन चीज़ों से लाभ हो सकता है और पैसे कमाने की बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज आएंगी। नया बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, मनी रिलेटेड आइडियाज आएंगे, ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट किया था उससे लाभ होगा, प्रॉपर्टी में कहीं इन्वेस्टमेंट करके रखा था लाभ होगा। एक ऊर्जा रहेगी सकारात्मक पैसा कमाने के लिए। तो धन के हिसाब से, भौतिक जीवन के हिसाब से तो अच्छा साल है। खर्चे भी थोड़े बहुत होंगे ही।
सेहत पर बहुत खर्चा होना करना पड़ेगा। छोटे छोटे टाइम पे थोड़े थोड़े इंटरवल में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आती रहेगी, क्योंकि अष्टम में है शनि। अचानक से कुछ खर्चे बढ़ेंगे, उनको कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। बिजनेस पर खर्चा बढ़ेगा, लेकिन वो पैसा वापस भी आपका आ जाएगा। घर पर बहुत खर्चे करने पड़ेंगे, घर के सदस्यों के लिए खर्चे करने पड़ेंगे, घर के लिए बहुत खर्चे करने पड़ेंगे। अपने पार्टनर पर, लाइफ पार्टनर पर थोड़ा खर्चा करना पड़ेगा, उनको खुश करने के लिए, उनकी ज़रूरतें पूरी करने के लिए। इसके साथ ही अपने करियर और बिजनेस को स्टेबल करने के लिए खर्चा करना पड़ेगा। और ये खर्चे कोई बुरे नहीं हैं। अपने व्यक्तित्व को निखारने के लिए आप खर्चा करेंगे, आपको समझ आएगा कि हाँ भाई कुछ चेंज लाना है, उसके लिए आप खर्चा करने से पीछे नहीं हटेंगे, जो करना भी नहीं चाहिए। और जो भी अपने आप को निखारने के लिए खर्चा होता है वो इन्वेस्टमेंट होता है, वो एग्जैक्टली खर्चा होता नहीं है। अपने लाइफस्टाइल पर, अपने वाहन पर, प्रॉपर्टी पर बहुत खर्चा करना पड़ेगा। कोई नई प्रॉपर्टी ले सकते हैं, उस पर भी खर्चा होता हुआ दिख रहा है। और घर से घर को, घर के सौंदर्यकरण पर, घर की ज़रूरतों पर आपको अत्यंत खर्चा इस साल करना पड़ेगा। ऐसा लग रहा है कि इस साल आप कोई बहुत बड़ा परचेज करेंगे जो इमोशनल बाइंग होगी। कोई ऐसी इच्छा आपकी जो बहुत लंबे समय से थी, वो इस साल आप किसी ना किसी तरह से पूरा कर लेंगे, लेकिन उस पर खर्चा बहुत होगा। चलते हैं love life पर। love life के हिसाब से बहुत अच्छा साल नहीं दिख रहा। आ, कारण क्या है कि एक तो शनिदेव की दृष्टि बनी रहेगी अष्टम भाव से पंचम पे। पंचम भाव रोमांस, लव, रिलेशनशिप का भाव है। अब अष्टम के शनि अपना प्रभाव तो दिखाएंगे। आ, इसके साथ ही अगर आपकी दशा अंतर्दशा थोड़ी बुरी चल रही है, केतु, शनि, वक्री मंगल, मंगल, वक्री शुक्र, इन सब की अंतर्दशा दशा चल रही है तो और प्रॉब्लम होगी। अनस्टेबिलिटी आएगी इस साल रिलेशनशिप में, दूरियां आएंगी, विश्वास की कमी होगी और बहुत प्रॉब्लम होता है जब विश्वास की कमी होती है तो। अप्रैल तक बृहस्पति का साथ थोड़ा मिलेगा, वो बचा लेंगे, लेकिन उसके बाद जब उनका राशि परिवर्तन होगा तो वहाँ से भी कोई ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ेगा आपके पंचम भाव पर, तो वहाँ से प्रॉब्लम ज़्यादा आनी शुरू होंगी। ब्रेकअप तक बात पहुँच सकती है। जिनका जैसे मैंने कहा दशा अंतर्दशा अच्छी नहीं है, ब्रेकअप तक बात पहुंचेगी। आपका नेचर चेंज होगा, आपके पार्टनर का नेचर चेंज होगा अपने रिलेशनशिप को लेकर। नकारात्मक एटीट्यूड रहेगा, नकारात्मक एटमॉस्फेयर रहेगा बहुत लंबे समय तक। फिजिकल इमोशनल लेवल पर दूरियां आएंगी, फिजिकल इंटीमेसी में कमी होगी और ऐसा लगेगा कि एक दूसरे को जानते नहीं है, कौन व्यक्ति है ये। ऐसे कई मोमेंट्स आएंगे, आपको लगेगा कि ये व्यक्ति है कौन जिसके साथ मेरा रिलेशनशिप चल रहा है। तो ये साल रिलेशनशिप के लिए अच्छा नहीं है। कुछ स्पेशल प्रेडिक्शंस, इनसिक्योरिटीज बहुत तंग करेंगी। कभी कभी चीज़ों को भाग्य पर छोड़ देना अच्छा है और देखना पड़ता है कि भाग्य क्या चाहता है, रिलेशनशिप ख़त्म करना है या उसको आगे बढ़ाना। तो यदि लगे कि चीज़ें आउट ऑफ हैंड जा रही हैं, समय दीजिएगा, भाग्य शायद अपने आप बता देगा आपको। अगर आध्यात्मिक कनेक्शन है आपका तो शायद चीज़ें ठीक रहे, अदरवाइज़ ये साल अच्छा नहीं है। अगर साल के अंत तक खिंच जाता है आपका रिलेशनशिप, प्रॉब्लम नहीं आती, तो उसके बाद बैलेंस आना शुरू होगा। इस साल आपको चेंजेस को एक्सेप्ट करना है, फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने की कोशिश करनी है ढंग से और पुरानी चीज़ों को बीच में बार बार नहीं लाना। ज़्यादा एंथुजियास्टिक भी कभी कभी नहीं होना इस साल, वो भी प्रॉब्लम देगा। कुछ सावधानियां हैं, अपने पार्टनर को ज़्यादा इग्नोर मत कीजिएगा, भले ही अच्छा सा माहौल नहीं रहेगा लेकिन ये नहीं कि उनको नेग्लेक्ट करना शुरू कर दें। अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट और उनकी सेल्फ रिस्पेक्ट दोनों के साथ ही आपको कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना और डिले नहीं करना। कुछ भी निर्णय है जिसमें आप दोनों इन्वॉल्व हैं उस चीज़ को डिले मत कीजिएगा, ये भी प्रॉब्लमेटिक रहेगा। मैरिड लाइफ की तरफ चलते हैं। मैरिड लाइफ के लिए भी साल अच्छा नहीं है। कारण क्या है? वैसे भी कर्क की बहुत अच्छी मैरिड लाइफ नहीं होती यूजुअली। सप्तम भाव के स्वामी मैरिड लाइफ का सब कुछ जहाँ से देखा जाता है प्राइमरली, वो अष्टम में चले जाएंगे। वैसे तो मंगल्य स्थान है लेकिन सप्तम के स्वामी का अष्टम में जाना ये अच्छा नहीं होता। अब बहुत अनस्टेबिलिटी आएगी, अनसर्टेनिटी आएगी। जो अष्टम सप्तम भाव से अष्टम स्थान है यानी कि लग्न से दूसरा, वहां पे भी शनि की दृष्टि पड़ेगी। दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं मैरिड लाइफ के लिए। तो ये साल अच्छा नहीं रहेगा। बृहस्पति भी जब राशि परिवर्तन करेंगे अप्रैल में तो उनका भी जो दृष्टि है पंचम वो दूसरे स्थान पर रहेगी, यानी कि सप्तम से अष्टम एक्टिवेट हो रहा है, लेकिन बहुत अनस्टेबिलिटी रहेगी। थोड़ा बहुत बृहस्पति क्योंकि शुभ ग्रह हैं, उनके राशि परिवर्तन के बाद थोड़ी बहुत चीज़ें सुधार होंगी, लेकिन ओवरऑल ये साल बहुत अनस्टेबल है। कई जगह पे कॉम्प्रोमाइज़ आपको करना पड़ेगा तभी चीज़ें ठीक चलेंगी और उसके लिए तैयार भी रहिएगा। थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ अगर हो जाता है तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन आपके एफर्ट्स के बारे में आपके लाइफ पार्टनर ज़्यादा कंसीडरेट नहीं होंगे। आप कितना भी कुछ अच्छा कर लीजिए उनके लिए, वहाँ से कुछ ज़्यादा रेसिप्रोकेट होगा नहीं, वो ज़्यादा कदर उसकी करेंगे नहीं। बहुत ज़्यादा चेंजेस मत लाइएगा इस साल। फिजिकल कंपैटिबिलिटी पे काम करिएगा, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। आ, मानसिक तौर पर शायद इतना एक दूसरे को नहीं समझ पाएंगे, तो ठीक है, कभी-कभी समय बिताना भी, समय को जाने देना भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ये साल वैसा ही रहेगा। एक दूसरे के साथ जब रहेंगे बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं रहेंगे। जितना एक दूसरे से अलग रहेंगे, याद एक दूसरे को करेंगे, लेकिन साथ में आएंगे तो अनकंफर्टेबल रहेंगे। तो थोड़ा अजीब सा साल आपके लिए रहेगा। बहुत चीज़ें बदलेंगी इस साल और मैं यही कहूँगा कि थोड़ा धैर्य रखिएगा, क्योंकि आजकल मैरिड लाइफ में लोगों के अंदर धैर्य बहुत कम हो गया है। कुछ स्पेशल चीज़ें, बहुत तथ्य सामने आएंगे, पुरानी चीज़ें, नई चीज़ें। ये साल असेसमेंट का है कि क्या ये वैवाहिक जीवन आगे चलेगा या नहीं चलेगा, स्पेशली उनके लिए जिनका ऑलरेडी बहुत प्रॉब्लमेटिक चल रहा है। डाइवोर्स के चांसेस बनेंगे, आ, मैं कोई छुपाऊंगा नहीं चीज़ों को, लेकिन डाइवोर्स के चांसेस इस साल बहुत बनेंगे आपके। बैलेंस नहीं आ पाएगा मैरिड लाइफ में। मैं यही कहूँगा कि चीज़ों को बहुत सिंपल रखिएगा। जहाँ आपको पता है कि भाई यहाँ पे आर्ग्यूमेंट होगा, चुप रहिएगा। कभी-कभी वाणी पर कंट्रोल करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है।
फीलिंग्स नहीं समझ पाएंगे, थॉट प्रोसेस नहीं समझ पाएंगे। सिर्फ एक आध्यात्मिक कनेक्शन, जैसा मैंने शुरू में कहा था, वो एक चीज़ है जो थोड़ा बचा सकता है, अदरवाइज तो ये साल बहुत प्रॉब्लमेटिक है मैरिड लाइफ के लिए। कम्युनिकेशन बहुत कम रहेगा, बहुत खराब सा हो जाएगा, समझ ही नहीं पाएंगे कि क्या कन्वे करना है, क्या कन्वे हो रहा है। ट्रस्ट इश्यूज बहुत रहेंगे। कुछ सावधानियां हैं। कम्युनिकेशन जैसे मैंने बात करी, उसको मिसकम्युनिकेशन में तो बिल्कुल मत बदलने दीजिएगा। कम हो भले ही कम्युनिकेशन, लेकिन मिसकम्युनिकेशन ना हो। कुछ भी लगता है कि ये चीज़ पॉजिटिव है, उसको एक्सपेंड कीजिएगा। पुराने टॉपिक्स को तो भूल कर भी टच मत कीजिएगा। इसके साथ ही कभी-कभी चीज़ों को कंट्रोल ना करना भी अच्छा होता है, ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी। अपनी गलती पहले मानिएगा, ये साल आपके लिए तब भी थोड़ा ठीक हो सकता है। इन सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा, लेकिन अच्छा साल नहीं है। हेल्थ की तरफ, हेल्थ के लिए जो साल है ठीक ठाक है, क्योंकि अष्टम में शनि आयु कारक होते हैं, तो हेल्थ प्रॉब्लम्स धीरे धीरे करके ठीक होंगी। बृहस्पति पहले तो लग्न को देखते रहेंगे तो वहाँ तक तो ठीक ही रहेगा सब कुछ। ओवरऑल हेल्थ ठीक है, लेकिन क्योंकि साल बहुत लंबा पीरियड होता है तो कुछ प्रॉब्लम्स तो आएंगी। लिवर की प्रॉब्लम्स इस साल उत्पन्न हो सकती हैं, इन्फेक्शंस बहुत होंगे। जेनिटल या रिप्रोडक्टिव पार्ट से जुड़े कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। महिलाओं में यूट्रस की प्रॉब्लम, पुरुषों में प्रोस्टेट की प्रॉब्लम, पाइल्स की प्रॉब्लम यदि है तो वो थोड़ा ज़्यादा दिक्कत देगी इस साल। इसके साथ ही गले के रोग बहुत तंग करेंगे, इंडाइजेशन, डाइजेस्टिव डिसऑर्डर बहुत तंग करेंगे। इस पर ध्यान दीजिएगा, क्योंकि जल तत्व की राशि है लग्न में, थोड़ा डाइजेशन कम ही होता है, कमज़ोर ही होता है, तो इस पर ध्यान दीजिएगा। समय के साथ इनका वेट बढ़ता रहता है क्योंकि डाइजेशन कमज़ोर होता रहता है। डायबिटीज़ स्टार्ट हो सकती है इस साल, उससे बच के रहना है। अगर एकदम बॉर्डर लाइन पे रहते हैं, ये साल आपको बच के रहना है। लोअर बैक की प्रॉब्लम बहुत रहेगी इस साल, चेस्ट संबंधित प्रॉब्लम बहुत तंग करेगी इस साल, और थायराइड की प्रॉब्लम भी तंग कर सकती है। इन सब चीज़ों का ध्यान देना है। अब बात करते हैं उपाय की। आपको प्रथम उपाय जो है वो पांच सोमवार करना है। आपको शिव मंदिर जाकर महादेव को पहले खीर का भोग लगाना है, उनका दूध से अभिषेक करना है। इसके बाद वहां बैठकर ओम नीलकंठाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना है। ये कितना करना है? पांच लगातार सोमवार। इसके साथ आपको दूध का दान भी करना है पांच सोमवार मंदिर में। किसी भी एनजीओ में, किसी भी संस्था में जो जानवरों की मदद करती है, जानवरों की सहायता करती है, वहां पे कुछ दक्षिणा, कुछ दान, कुछ डोनेशन जितना भी आपसे हो दीजिएगा। गौशाला में गुड़ और खाने का गौ माता के लिए इंतजाम करना है, प्रबंधन करना है। नहीं कर सकते तो वहां पे भी आप धन के रूप में सहायता कर सकते हैं। इसके साथ ही किसी व्यक्ति की अगर आपकी क्षमता हो तो आर्थिक रूप से कुछ सहायता कर दीजिएगा। ये उपाय करेंगे आपके लिए साल की जो सकारात्मकता है उसमें वृद्धि अवश्य होगी। आशा करता हूँ ये वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।